दोस्तों नमस्कार, मैं संजय बग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर सरकार ने अपना काम शुरू कर दिया है। नायब सिंह सैनी हरियाणा के मुख्यमंत्री वजीर आलम पूरे तरह से एक्शन मोड में हैं, मंत्री भी एक्शन मोड में हैं। हालांकि अभी ये तय नहीं हुआ कि मंत्रियों की एक्शन लाइन क्या रहेंगी, क्योंकि उनके पोर्टफोलियो अभी तक आवंटित नहीं हुए। 17 तारीख को मंत्रियों ने शपथ ली, 18 तारीख को सभी मंत्रियों ने अपने दफ्तर संभाल लिए, उनका जो निजी स्टाफ है वो भी नियुक्त हो गया। अब कमी रह गई तो सिर्फ एक बात की कि जो मंत्रियों के गेट के बाहर लिखा जाना है कि फला मंत्री फला डिपार्टमेंट, यानी कि अनिल विज फला मंत्रालय, विपुल गोयल फला मंत्रालय, गौरव गौतम फला मंत्रालय, ये लिखा जाना भी बाकी है। तेरह वजीर और मुख्यमंत्री साहब तो मुख्यमंत्री साहब हैं ही, यानी कि तेरह मंत्रियों के बाहर जो लिखा जाएगा, और उस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए नायब सिंह सैनी दिल्ली दरबार भी होकर के आ चुके हैं। और अब चर्चा है, चर्चाओं में इस बात की चर्चा सबसे प्रमुख है कि कौन से मंत्री को क्या मिलेगा। तो मैं आपसे चर्चा कर लूं कि हरियाणा के अंदर जो पोर्टफोलियो है किस प्रकार आवंटित हो सकते हैं। सबसे पहले अगर बात करूं मैं गब्बर की, अनिल विज की, अंबाला कैंट के सातवीं बार विधायक और साथ साथ ही नायब सैनी सरकार के सबसे सीनियर विधायक, सात बार विधायक अनिल विज साहब को कौन सा विभाग मिलेगा। सबसे गंभीर चर्चा जो है, आप चाहे मीडिया के लोगों से बात करें, चाहे आप ब्यूरोक्रेट्स में बात करें, चाहे आप बड़ी नौकरशाही में बात करें, सब में चर्चा है कि अनिल विज को कौन सा डिपार्टमेंट मिलेगा। और उसके पीछे महत्वपूर्ण कारण है एक, क्योंकि जो गब्बर की, अनिल विज की जो कार्यशैली है उस पर नज़र रहती है सभी लोगों की। अनिल विज 2014 में जब हरियाणा की सरकार बनी भारतीय जनता पार्टी की पहली बार, तो सरकार के अंदर अनिल विज के पास में हेल्थ डिपार्टमेंट था और उसके साथ था लोकल बॉडीज़, स्थानीय निकाय मंत्रालय। ये दो प्रमुख मंत्रालय अनिल विज साहब के पास थे। पहली टर्म के अंदर हेल्थ मिनिस्टर रहते हुए उनका सोनिया खुल्लर, जो आजकल एचपीएससी की मेंबर हैं, राजेश खुल्लर जी की धर्मपत्नी, उनके साथ में उनका हेल्थ डिपार्टमेंट को लेकर के विवाद रहा था। अनिल विज गुस्सा भी रहे थे। 2019 की सरकार जब बनी 19 से 24, उसके अंदर अनिल विज साहब को मनोहर पार्ट टू की सरकार में Home Ministry, गृह मंत्रालय मिला। और मान लें तो फिर अनिल विज साहब मनोहर लाल जी की सरकार के लिए पूरी तरह से लगभग एक डेढ़ साल तक पूरी तरह से परेशानी और तनाव का कारण बने रहे। अनिल विज कब नाराज़ होते थे पता नहीं होता था, कब गुस्सा होते थे पता नहीं होता था। और पहली बार ऐसा हुआ कि जब गृह मंत्रालय से जो सीआईडी को अलग रखना पड़ा, सीआईडी को अलग किया गया। सीआईडी मनोहर लाल मुख्यमंत्री थे, वो तत्कालीन उनके पास रही और अनिल विज बिना गुप्तचर विभाग के गृह मंत्री रहे।
हमेशा गाए बगाए चर्चा रहा करती थी, हमेशा गाए बगाए तनाव विवाद रहा करता था इस बात का। और खैर, समय बीतता गया धीरे धीरे और वो समय आया कि जब मनोहर लाल जी भी चले गए और अनिल विज साहब भी चले गए। मनोहर लाल जी चले गए, उसके बाद में सेंटर में लोकसभा का चुनाव लड़के और अनिल विज साहब, मैंने इसलिए कहा कि क्योंकि वो नायब सरकार में उन्होंने कह दिया था कि मैं सीनियर आदमी हूँ, जूनियर के साथ मंत्री नहीं बनूंगा, इसलिए वो नायब सैनी साहब से साथ में वज़ीर नहीं बने थे, ना डिप्टी सीएम बने थे, ना मंत्री बने थे। अनिल विज साहब ने शपथ ले ली है क्योंकि कह दिया था उन्होंने कि अगर पार्टी चौकीदार की ड्यूटी लगाएगी तो वो भी करूँगा, तो पार्टी ने उनको बना दिया कैबिनेट मंत्री। और अब चर्चा है कि उनको कौन सा डिपार्टमेंट मिलेगा। तमाम लोगों के अंदर एक बात है कि शायद अनिल विज साहब गृह मंत्रालय चाहते हैं और इसके लिए अपनी जो पार्टी आला कमान में अपनी पैरवी भी कर रहे होंगे। लेकिन चाहे वो ब्यूरोक्रेसी की बात हो और चाहे वो राजनीतिक लोगों की, खासकर भाजपा से जुड़े हुए वो लोग जो राजनीतिक फैसले करते हैं, जो पुराना अनुभव है, खासकर मनोहर लाल के साथ का अनुभव, क्योंकि आप मान लें तो मनोहर लाल खट्टर तो खांटी नेता बन गए थे, बहुत पुराने सुलझे हुए और मनोहर लाल खट्टर अनुभवी में कह सकते हैं मुख्यमंत्री थे। नायब सिंह सैनी बिल्कुल सौम्य, सरल और बड़ी आसानी से उपलब्ध होने वाले इस टाइप की उनकी छवि बनी है। ऐसे में नायब सिंह सैनी के लिए कोई बड़ी सरदर्दी ना बने, इस लिहाज से लगता है कि अनिल विज साहब को गृह मंत्रालय मुश्किल मिलेगा, नहीं मिल, मिलेगा। कोई बड़ी बात नहीं है कि अनिल विज साहब को हाईकमान समझा दे कि आपको जो, क्योंकि आपने तो कह दिया कि जो भी ड्यूटी मिलेगी उसको निभाऊंगा, तो हो सकता है जिसकी पूरी संभावनाएं हैं, हो सकता है कि गृह मंत्रालय मुख्यमंत्री साहब के पास यानी कि नायब सिंह सैनी के पास ही रहे और अनिल विज साहब को गृह मंत्रालय ना मिले। उसके बाद बात आ जाती है फिर दूसरी मिनिस्ट्री कौन सी, दूसरा डिपार्टमेंट कहें तो फाइनेंस, और फाइनेंस के लिए भी चर्चा यही है, वित्त मंत्रालय की चर्चा भी यही है कि वो भी नायब सिंह सैनी जी के पास रह सकता है। इसके बाद आता है अनिल विज के पुराने डिपार्टमेंट, जो उनके पास पुराने डिपार्टमेंट थे, लोकल बॉडी, स्थानीय स्वशासन मिनिस्ट्री और इसके साथ साथ उनके पास जो हेल्थ मिनिस्ट्री थी, ये दोनों डिपार्टमेंट भी हो सकते हैं, कोई एक भी हो सकता है, यानी कि ये पावरफुल मंत्रालय अनिल विज साहब के पास फिर जा सकते हैं सेहत और शहर को सुधारने का, शहरी निकाय मिनिस्ट्री का कार्यभार मिल सकता है। इसके साथ साथ एक्साइज एंड टैक्सेशन मिनिस्टर पर भी अनिल विज साहब की नज़र हो सकती है। अगर आगे बात करें तो फिर उसके अंदर जो सीनियर वज़ीर हैं इसराना के विधायक कृष्णलाल पंवार साहब, पंवार साहब जब पिछली बार सरकार थी, मनोहर पार्ट वन की सरकार में जब वो मंत्री बने थे तो उनके पास परिवहन मंत्रालय था, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे वो। और इस समय भी अगर आप कहें तो कृष्णलाल पंवार जी की बहुत बड़ी महत्वाकांक्षाएं कोई नहीं होंगी, सरकार उनको जो अलाट करेगी वो उसको आसानी से ले लेंगे और संभवतः परिवहन मंत्रालय जा सकता है वापस इस बार भी कृष्णलाल पंवार जी के पास। प्रमुख मंत्रालय में आ जाते हैं फिर राव नरबीर सिंह।
टिकट लेने से लेकर के मंत्रालय तक जो राव नरवीर सिंह की हनक इस चुनाव से पहले दिखाई दी और अब चुनाव के बाद भी दिखाई दे रही है, वो लगता है कि राव नरवीर सिंह का जो औरा है, रुतबा है, हाईकमान के अंदर भी बड़ा है और उनको पावरफुल मिनिस्ट्री जो चाहेंगे वो मिल सकती है। और पहले क्योंकि लोक निर्माण विभाग के मिनिस्टर थे, पीडब्ल्यूडी मंत्री रहे थे पहले, और इस सरकार में भी संभवतः पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री उनको आराम से मिल सकती है और साथ साथ पब्लिक हेल्थ भी उनके पास हो सकता है, यानी कि लोक निर्माण और जन स्वास्थ्य मिनिस्ट्री। अगर आगे बात करें तो विपुल गोयल, विपुल गोयल साहब के पास में उद्योग मंत्रालय था जब वो मनोहर पार्ट वन की सरकार के अंदर लगभग तीन साल, ढाई तीन साल मंत्री रहे थे। और अब बात करते हैं तो विपुल गोयल साहब को भी बड़े आराम से वही पुराना मंत्रालय मिल सकता है। अब नए मंत्री की बात करें अगर तो जो नए मंत्री बने हैं, नए मंत्रियों के अंदर है महिपाल ढांडा। पिछली बार हालांकि नायब सिंह सैनी सरकार में मंत्री बने थे, जब नायब सिंह सैनी सरकार छः सात महीने का जो उनको अतिरिक्त कार्यभार मिला था जो मनोहर लाल जी के जाने के बाद में, उस सरकार में महिपाल ढांडा मंत्री थे, उस सरकार में महिपाल ढांडा राज्य मंत्री थे और उनके पास राज्य मंत्री का कार्यभार था। इस बार तीसरी बार के वो विधायक हैं, महिपाल ढांडा यूथ आइकन हैं, जाट चेहरे हैं, उनके पास डिपार्टमेंट अच्छा मिल सकता है। कृषि मंत्रालय जैसा विभाग भी जा सकता है, पंचायती विकास जैसा डिपार्टमेंट भी महिपाल ढांडा को मिल सकता है। नए बने मंत्रियों में गौरव गौतम पलवल के विधायक, पहले चर्चा थी उनको स्पोर्ट्स मिल सकता है, उनको सहकारिता मिल सकता है, आजकल चर्चा है उनको शिक्षा विभाग मिल सकता है। शिक्षा विभाग क्योंकि स्वतंत्र प्रभार से वो मंत्री हैं, मंत्रालय जो है हरियाणा के बड़े नेताओं का रहा है हमेशा से। हरियाणा के बड़े नेता शिक्षा मंत्री बनते रहे हैं, चाहे वो सुषमा स्वराज थी उन्नीस सौ सत्तासी में चौधरी देवीलाल की सरकार में, चाहे वो पंडित रामविलास शर्मा थे चौधरी देवीलाल की ओम प्रकाश चौटाला की सरकार के अंदर ही, और उसके बाद में चौधरी बंसीलाल की सरकार और फिर बीजेपी की सरकार, ज़्यादातर रामविलास शर्मा भी शिक्षा मंत्री रहे। तो ब्राह्मण और प्लस शिक्षा मंत्रालय, यानी कि ब्राह्मण का मतलब होता है ज़्यादा पढ़े लिखे सुशिक्षित बात का, और शिक्षा मंत्रालय उनसे कई बार इस तरह मेल खाता है, इसलिए मैंने आपसे कहा। आप पिछली सरकार की बात भी करें तो सीमा त्रिखा पंजाबी ब्राह्मण, वो भी शिक्षा मंत्री थी, शिक्षा मंत्रालय उनके पास भी था। तो इस लिहाज से शिक्षा मंत्रालय की जिम्मेदारी गौरव गौतम को हो सकती है। यूथ एंड स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री जा सकती है आरती राव के पास में, आबकारी व कराधान मिनिस्ट्री श्रुति चौधरी के पास जा सकती है, क्योंकि श्रुति चौधरी भी और अगर साथ में कह दें आरती राव भी, तो दोनों बड़े चेहरे हैं। ये महिला प्रतिनिधित्व है, महिला प्रतिनिधित्व करती हैं, इसलिए मैंने आपको कहा कि आरती राव, राव इंद्रजीत सिंह की बेटी, उनके पास में खेल भी हो सकता है, महिला एवं बाल कल्याण विकास मंत्रालय ये भी उनके पास ही हो सकते हैं। और इसलिए श्रुति चौधरी का नाम का, क्योंकि वो किरण चौधरी की बेटी हैं, राज्यसभा के सदस्य हैं, ये दो चार ही विकल्प हैं पूरे हरियाणा के अंदर। अगर आप देखें तो श्रुति चौधरी बेटी हैं किरण चौधरी की, किरण चौधरी राज्यसभा के सदस्य हैं और श्रुति चौधरी हरियाणा के अंदर मिनिस्टर हो गई।
2014 के अंदर भी कुछ ऐसा ही था। 2014 का जब चुनाव हुआ था, उस चुनाव के अंदर भी कई ऐसे बड़े नेता थे कि जो केंद्र सरकार में भी थे और राज्य सरकार में भी, यानी कि एमपी भी और एमएलए भी। चौधरी बीरेंद्र सिंह डूमर खां को ही देख सकते हैं आप। चौधरी बीरेंद्र सिंह डूमर खां 2014 की सरकार में मोदी पार्ट वन की सरकार के अंदर कैबिनेट वजीर थे, केंद्र के मंत्री थे। उनकी धर्मपति पत्नी प्रेमलता बन गई थी विधायक, लेकिन उनको मिनिस्ट्री नहीं मिली थी। अगर इस बार देखें तो फिर चाहे आप देख लें किरण चौधरी राज्यसभा सदस्य है, उनकी बेटी मिनिस्टर, आप देखें तो राव इंद्रजीत सिंह, राव इंद्रजीत सिंह केंद्र सरकार के मंत्री और उनकी बेटी आरती राव हरियाणा सरकार की मंत्री। यानी कि जो परिवारवादी वाली बात है उस पर कोई बीजेपी का इस चुनाव में खासकर हरियाणा के लिए कोई ध्यान नहीं रहा। अब आगे बात आ जाती है मिनिस्ट्रियां बंटने की, जो मैं आपसे बात कर रहा था, तो ये प्रमुख मंत्रालय जो मैंने आपको नाम बताए उन सबके पास जा सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण इस वीडियो में चर्चा आपके साथ थी अनिल विज की, और मेरा आपसे सवाल यही है, बहुत जल्दी हो सकता है आज देर शाम में या कल मंत्रियों को उनके पोर्टफोलियो मिल जाएंगे, विभाग मिल जाएंगे। आप मेरी बात से कितना सहमत हैं जो मैंने आपको बताया कि अनिल विज को गृह मंत्रालय मिलने की संभावना कम है? आप इस बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।